हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account Sure Solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज के टॉपिक में मैं आपके लिए बताऊंगा दोस्तों, अगर आपके मेडिकल की रिटेल शॉप है तो आप उसकी अकाउंटिंग किस तरीके से कर सकते हो, ये सारा प्रोसेस मैं इस वीडियो में आपके लिए बताऊंगा। जैसे आपके पास कोई पेशेंट आता है, वो आपसे बोलता है जो भी दवाइयाँ आपसे लेनी है, तो उसमें जैसे Dr. का रेफरेंस जो होता है वो आपको किस तरीके से Busy में मेंटेन करना है। जैसे आप बिल का प्रिंट आउट आप उसके लिए निकाल के दोगे तो उसमें पेशेंट नेम एंड Dr. का नेम दोनों उसमें आएगा। और Busy Software का जो बिल है वो भी मैंने कस्टमाइज करके बना रखा है। उस बिल को आप जैसे ही चेक करोगे उसके जो भी Batch Number है और उसकी जो भी Expiry Date है वो बिल के प्रिंट आउट पे आपको मिल जाएगी। एक बार मैं आपके लिए बिल बना के बता देता हूँ, जो सिस्टम मैंने बनाया है वो भी आप एक बार समझ सकते हो। जो प्रोसेस मैं आपके लिए बताऊंगा उस हिसाब से आपको करना है, तब जाके आप सही तरीके से मैनेज कर सकते हो। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बार मैं आपके लिए बता दूं कि अपना जो चैनल है Account Sure Solution, तो इस पे मैंने काफ़ी वीडियो अपलोड कर रखी है जिसमें आप देख सकते हो कि Busy Software के नए अपडेट आते हैं या जीएसटी रिटर्न से रिगार्डिंग मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है। अगर आपने फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट किया है तो एक बार वीडियो ज़रूर देखें और जो भी वीडियो है बिल्कुल हेल्पफुल वीडियो है कि जो नॉर्मल एक अकाउंटेंट को प्रॉब्लम आती है वो सारी वीडियो मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर रखी है। जो भी आपको समस्या आती है उसका सॉल्यूशन आप इन वीडियो को देख के कर सकते हो। ले चलता हूं मैं अपने टॉपिक पे। मेडिकल की अगर रिटेल शॉप है तो आप उसका, जैसे आप किसी भी कस्टमर का यानी आपका जो भी कोई भी पेशेंट आता है वो आपसे बोलता है कि सर ये टेबलेट मुझे चाहिए या फिर ये इंजेक्शन चाहिए, तो आप उसका बिल बनाओगे तो किस तरीके से आपको बिल बनाना है। फर्स्ट आपको ट्रांजेक्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप ट्रांजेक्शन पे क्लिक करोगे तो आपको सेल्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो स्टैंडर्ड का जो ऑप्शन है इस पे आप सेलेक्ट करते हो तो ये नॉर्मल प्रोसेस जो आप Busy Software में बिल बनाते हो इस तरीके से आपको नज़र आता है। यहाँ पे पार्टी नेम है, सेल्स टाइप है, मटेरियल सेंटर है और ये जो नया मैंने Format बनाया है आपको यहाँ पे पोस्ट पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो कस्टमर का जो नेम आता था यहाँ पे अभी क्या लिखा हुआ आ रहा है, एक बार इसको ध्यान से देख लीजिए, पेशेंट लिखा हुआ आ रहा है, यानी इसकी जो कॉन्फ़िगरेशन मैंने करी है तो यहाँ पे पेशेंट का नाम लिखना है और यहाँ पे जो ऑप्शन है, यहाँ पे पहले सेल्समैन का था, लेकिन अभी मैंने इसको इसको कस्टमाइज करने के बाद यहाँ पे डॉक्टर नेम लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ पे मैं डॉक्टर का नेम सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे जैसे मैंने डॉक्टर रोहित भाटिया, तो यहाँ से डॉक्टर का नाम सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे पेशेंट, जो भी आपका पेशेंट है, यानी आपके पास जो भी पेशेंट आता है तो उसका बिल आप बनाते टाइम पे यहाँ पे आप, जैसे मेरा पेशेंट का नाम है मीना कुमारी, तो यहाँ से मैंने मीना कुमारी सेलेक्ट किया, डॉक्टर का नाम मैंने एंटर किया और यहाँ पे जो भी टेबलेट है, यानी जो भी टेबलेट है मैं यहाँ पे एंटर करूँगा। जैसे एसआर मैंने एंटर किया और इसके बाद यहाँ पे मुझे 10 टेबलेट सेल करनी है और यहाँ से आप चेक कर सकते हो कि Batch Number कौन सा है, Batch Number सेलेक्ट किया। दूसरा जो आइटम है, दूसरा आइटम भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, यानी ये भी मुझे 20 टेबलेट देनी है और यहाँ से Batch Number सेलेक्ट करना है। अब इसके बाद जैसे आप बिल को सेव करोगे, यानी बिल को जैसे आप सेव करोगे, यानी कैश का है या क्रेडिट का है, जो भी आपका कस्टमर हो उस हिसाब से आपको सेव करना है। जैसे ये क्रेडिट का बिल है, मैंने यहाँ से सेव किया, सेव करने के बाद जीरो किया, जीरो करने के बाद यहाँ से जैसे बिल को मैं सेव करूँगा, सेव करने के बाद यहाँ से आप देख पा रहे हो कि न्यू रेफरेंस, यानी bill by bill outstanding maintain करते हैं तो यहाँ से न्यू रेफरेंस का ऑप्शन आता है। ये आप देख भी पा रहे हो bill by bill adjustment of amount, तो यहाँ से आपको ओके करना है। ओके करने के बाद एक ऑप्शन और भी मैंने इसमें अनेबल कर रखा है कि जैसे अगर आपके पास किसी भी डॉक्टर के रेफरेंस से आपके पास कोई कस्टमर आता है तो आप उनके लिए भी कमीशन दे सकते हो या देते होंगे तो उसका भी आप सेटलमेंट कर सकते हो। ये मैं अगली वीडियो में आपके लिए बताऊंगा कि जैसे अगर आपके पास मेडिकल स्टोर है और आपके पास किसी डॉक्टर के रेफरेंस से कोई पेशेंट आपके पास आता है, उनका कमीशन डॉक्टर को आप देना चाहते हो तो आप उनका कमीशन फिक्स सेट कर सकते हो कि जैसे 2%, 5% या 10%, जो भी आपका बिल बनेगा ऑटोमेटिक बिल बनने के बाद डॉक्टर का कमीशन डॉक्टर के खाते में चला जाएगा। और जब भी महीने में आप हिसाब करते हो तो आप उनका कमीशन एक जगह चेक कर सकते हो और उनका जैसे पैसा दोगे तो उनका पैसा एडजस्टमेंट हो जाएगा। तो आपको यहाँ से इसको सेव कर देना है।
सेव करने के बाद अब इस बिल का मैं प्रिंट आउट आपके लिए बता देता हूँ कि यहाँ से जैसे आप प्रिंट प्रीव्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे मैंने एक फॉर्मेट बना रखा है, medical bill A four half page, यानी ये जो मैंने फॉर्मेट नया बनाया है। और आप जैसे इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद प्रीव्यू पे मैं क्लिक करता हूँ। प्रीव्यू पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो अब आप देख सकते हो कि मेरी जो कंपनी का नाम लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है पेशेंट नेम मीना कुमारी, इसका जो एड्रेस है कोटा, और Dr. का नाम क्या है Dr. रोहित भाटिया, जो आपने सेलेक्ट किया था। अब ये बिल भी आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो आपने बिल बनाया है इसकी क्वांटिटी है, सीरियल नंबर है, आपकी जो भी टेबलेट है उसका नाम है, इसकी पैकिंग है, दस पीस की पैकिंग है, और इसकी रेट आप देख सकते हो, इसका Batch Number देख सकते हो और Expiry Date देख सकते हो, और इसका जो टोटल अमाउंट हुआ है बारह सौ अड़सठ रुपये। अब ये आपने जैसे बिल बना दिया है तो दोस्तों ये जो बिल है ये मैंने एक फॉर्मेट बना रखा है जिसे आप A4 Size का जो पेपर होता है उसमें दो प्रिंट आउट आप निकाल सकते हो। इसकी कॉन्फ़िगरेशन इस तरीके से मैंने कर रखी है ताकि आप जैसे दो बिल निकालते हो, इस बिल का जैसे मैं प्रिंट आउट निकालता हूँ, A4 जो पेपर है इसमें आप दो बिल निकाल सकते हो। जो भी आप अगर इस फॉर्मेट को चाहते हैं, इस तरह का फॉर्मेट जिसमें पेशेंट नेम एंड Dr. का नेम किस तरीके से आपको लिखना है, तो आप मुझे वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना कॉन्टैक्ट नंबर या फिर आप मुझे Mail कर सकते हो। Mail Id मैंने अपना जो About सेक्शन है उसमें Mail Id लिखी हुई है, तो आप वहाँ पे Mail कर सकते हो। और इस फॉर्मेट को डाउनलोड करने का जो प्रोसेस है वो भी मैं आपके लिए Mail के माध्यम से आप लोगों के लिए बता दूंगा। और नेक्स्ट जो मैं आपके लिए बता रहा था कि इस Dr. के अगेंस्ट जो आपने बिल बनाया है तो इसका कमीशन आपको कैसे देखना है, तो ये प्रोसेस भी मैं छोटा सा प्रोसेस मैं आपके लिए बता देता हूँ कि यहाँ से आपको क्या करना है, डिस्प्ले पे आपको क्लिक करना है, कमीशन कैलकुलेशन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से जैसे ही आप सेल्स परचेज पे क्लिक करोगे तो यहाँ से एक तरीके से ये सेल्समैन हो गया, तो सेल्समैन आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे रोहित भाटिया Dr. का नाम मैंने सेलेक्ट कर लिया है। और यहाँ जैसे आप एंटर करोगे, एंटर करने के बाद जो भी मैंने बिल बना रखे हैं, यानी मैंने बिल बना रखा है और इनका जो कमीशन है पाँच परसेंट मैंने सेट कर रखा है। तो ये जो फर्स्ट बिल बना था इनका जो परसेंटेज है पाँच परसेंट और एक सौ पचपन रुपये इसका अमाउंट हुआ था। तो इस तरीके से आप जो भी जिस Dr. के अगेंस्ट जो भी बिल बनाओगे तो उनका कमीशन अगर आपने फिक्स सेट कर रखा है तो आप यहाँ से इनका कमीशन भी आप दे सकते हो। इसकी जो प्रॉपर वीडियो मैं आपके लिए बताऊंगा और सारा कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरह से Dr. का Account खोलना है और परसेंटेज आपको कहाँ पे सेट करना है। नेक्स्ट वीडियो जो मैं बनाऊंगा उसमें आपके लिए कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और ये सेटअप अगर आप चाहते हो तो मुझे कमेंट कर सकते हो और अपना जो About सेक्शन में Mail Id है वहाँ पे आप Mail कर सकते हो ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो Like Or Share ज़रूर करें। अगर दोस्तों Busy Software के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हो तो आप अपना Telegram Group Join कर सकते हो और आपकी होने वाली समस्या आप वहाँ पे share कर सकते हो।